फ्रेंड्स, अपने पिछले वीडियो में बैंक अकाउंट फ्रीज होने और एफआईआर होने के बाद आपको मिलने वाले CrPc Section 41 ए के अंतर्गत नोटिस की चर्चा मैंने की थी। इस वीडियो में हालाँकि मैंने तमाम बातों को बहुत ही विस्तार से कवर किया था, लेकिन इस वीडियो के बाद मुझे ढेर सारे कमेंट्स मिल रहे हैं जिनमें लोग यह पूछ रहे हैं कि क्या बैंक अकाउंट फ्रीज होने से पहले भी इस तरह का कोई नोटिस आपको आ सकता है, या फिर अगर बैंक अकाउंट फ्रीज होने के बाद CrPc Section 41 ए का नोटिस आ रहा है तो वह कब आता है, कितने दिनों में आता है, क्या इससे संबंध में किसी भी तरह का टाइम लिमिटेशन है। हालाँकि इससे संबंध में पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस संबंध में कंफ्यूजन है, इसलिए मैंने सोचा कि इस विषय पर एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूँ। जिन भी लोगों को CrPc Section 41 ए के नोटिस या उसके प्रोसीजर के संबंध में जानकारी चाहिए वो मेरे इस वीडियो को देख सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, यहाँ पर आपको इस संबंध में सारी जानकारी मिल जाएगी। इस वीडियो में मैं सिर्फ यह बताने जा रहा हूं कि यह नोटिस कब और किस परिस्थिति में आपको मिलती है और इस नोटिस के मिलने का टाइम पीरियड क्या हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और जानते हैं इस संबंध में। तो फ्रेंड्स, जो भी ऑनलाइन फ्रॉड होते हैं और उस संबंध में जो भी कंप्लेन साइबर सेल में लॉन्च होता है उसके कुल दो तरीके होते हैं। पहला यह है कि जिसके साथ फ्रॉड हुआ है वह विक्टिम डायरेक्ट साइबर क्राइम के पोर्टल पर जाकर अपना कंप्लेन फाइल कर सकता है। कंप्लेन फाइल करने के बाद उसे एक 16 डिजिट का नंबर प्राप्त होता है। मैं आपको बता दूँ कि यह 16 डिजिट का नंबर एफआईआर नंबर नहीं है। पहले इस कंफ्यूजन को आप दूर कर लें। यह 16 नंबर का डिजिट सिर्फ यह दर्शाता है कि किसी फ्रॉड मामले में एक कंप्लेन साइबर सेल में दर्ज हुआ है। इसके अलावा विक्टिम अगर चाहे तो डायरेक्ट साइबर सेल में भी जाकर कंप्लेन को लॉन्च कर सकता है। कंप्लेन दर्ज होने के बाद साइबर सेल सबसे पहले फ्रॉड हुए उस पैसे को ट्रेस करना शुरू करता है और जिस जिस बैंक अकाउंट में वह पैसा मिलता है उन सारे बैंक अकाउंट्स को साइबर सेल फ्रीज कर देता है। इसके बाद साइबर सेल उस केस में इंक्वायरी करता है। अगर वह मामला इंक्वायरी के लेवल पर ही सॉल्व हो गया तो बात वहीं खत्म हो जाती है और इस तरह के मामलों में किसी भी तरह का कोई एफआईआर दर्ज नहीं होता है। लेकिन अगर इंक्वायरी लेवल पर यह मामला सॉल्व नहीं हुआ तो फिर फाइनली साइबर सेल इस तरह के मामलों में एफआईआर दर्ज करता है। अब जहां तक बात रही CrPc Section 41 ए के नोटिस की, तो मैं आपको बता दूं कि CrPc Section 41 ए का नोटिस एफआईआर दर्ज होने के बाद ही किसी को दिया जाता है।
इसलिए साइबर सेल में दर्ज हुए कंप्लेन और उसके बाद हुए पूरे इंक्वायरी के दौरान आपको किसी भी तरह का CrPc Section 41 ए का नोटिस नहीं मिलेगा, क्योंकि इस तरह के नोटिस को भेजने के लिए यह जरूरी है कि किसी तरह का एफआईआर लॉन्च हुआ हो। अगर मामला इंक्वायरी स्टेज पर ही खत्म हो जाता है तो इस तरह के नोटिस का कोई औचित्य ही नहीं है। इसके अलावा बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि विक्टिम डायरेक्ट थाने में जाकर इस तरह के फ्रॉड केसेस को दर्ज कराता है। थाना जो है वह एफआईआर दर्ज करता है और उसके बाद उस मामले को साइबर सेल को रेफर कर देता है। तो इन तरह के मामले में शुरुआती दौर में ही एफआईआर दर्ज हो जाती है। इसके अलावा बहुत तरह के ऐसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं जैसे होम मिनिस्ट्री, जो किसी तरह का फ्रॉड का मामला अगर उनकी नज़र में आता है तो वह उस मामले को साइबर सेल को रेफर करते हैं और उनको एफआईआर दर्ज करके मामले का इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कहा जाता है। तो इन तरह के जो हाई प्रोफाइल मामले होते हैं इनमें भी साइबर सेल जो है वो शुरुआती दौर में ही एफआईआर दर्ज कर लेता है और दर्ज करने के बाद डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देता है। इन तरह के मामलों में किसी भी तरह की इंक्वायरी की कोई बात नहीं होती है, डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो जाता है। तो चाहे साइबर सेल में कंप्लेन दर्ज हुआ हो और बाद में साइबर सेल ने एफआईआर दर्ज किया हो, या फिर शुरुआती दौर में ही साइबर सेल ने एफआईआर दर्ज किया हो, दोनों ही परिस्थिति में एफआईआर जब दर्ज हो जाता है उसके बाद ही CrPc Section 41 ए का नोटिस आपको भेजा जा सकता है। अब सवाल यह उठता है कि क्या बैंक अकाउंट फ्रीज होने से पहले भी इस तरह का कोई नोटिस आपको आ सकता है? तो वो तभी आ सकता है कि अगर किसी फ्रॉड मामले में किसी भी प्रकार का एफआईआर हुआ हो, उसमें इन्वेस्टिगेशन चल रहा हो और इन्वेस्टिगेशन के दौरान आपको पूछताछ के लिए इस तरह का कोई नोटिस प्रोवाइड किया गया हो और ज़रूरत पड़ने पर बाद में पुलिस या साइबर सेल ने आपके बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दिया हो। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि यह रेयर ऑफ रेयरेस्ट केसेस में होता है। आमतौर पर प्रोविज़न यही है कि जब भी इस तरह के ऑनलाइन धोखाधड़ी का कोई भी मामला होता है तो सबसे पहले आपका बैंक अकाउंट फ्रीज किया जाता है आइदर पुलिस के द्वारा और साइबर सेल के द्वारा, और उसके बाद जब भी एफआईआर दर्ज होती है तभी आपको इस तरह का नोटिस भेजा जाता है। तो आप लोगों में से जो भी यह जानना चाह रहे थे कि बैंक अकाउंट फ्रीज होने के कितने दिनों के बाद यह नोटिस आता है, तो इसके लिए कोई टाइम लिमिटेशन दे पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि साइबर सेल को जब कोई कंप्लेंट मिलता है तो हो सकता है कि इंक्वायरी में काफ़ी समय लग जाए, छः महीने का समय लग जाए, आठ महीने का समय लग जाए, साल भर का समय लग जाए, और इसकी संभावना है कि उसके बाद एफआईआर दर्ज हो और एफआईआर दर्ज होके इन्वेस्टिगेशन के दौरान आपको इस प्रकार का नोटिस भेजा जाए तो इसमें कुछ भी समय लग सकता है। ये डिपेंड करता है कि कितनी तेजी के साथ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां जो हैं वह उस मामले को निपटा रही हैं, इसलिए इसमें किसी भी प्रकार का टाइम लिमिटेशन दे पाना संभव नहीं है।
इवन कि अगर एफआईआर भी हो गया है तब भी इसका कोई टाइम लिमिटेशन दे पाना संभव नहीं है, क्योंकि यह निर्भर इस बात पर करता है कि जो इन्वेस्टिगेशन चल रहा है वो किस गति से चल रहा है। तो इन्वेस्टिगेशन के अनुसार इस तरह के नोटिस मिलने में आपको देर सवेर हो सकते हैं, कोई भी टाइम लिमिटेशन दे पाना इसमें संभव नहीं है।